अगर हम यूपीएससी प्रिपरेशन की बात करते हैं तो ये एक ऐसी किताब है जो कि हर एक एस्पिरेंट पढ़ता है, ठीक है, और पता है उनको इसके बारे में। तो मेरा आप लोगों से एक सवाल है, और मेरा ये भी मानना है कि ये one of the bulkiest book है, तो इतनी बल्कि किताब आपको ज़्यादा पढ़नी नहीं होती है, तो ये one of the bulkiest book है फॉर यूपीएससी प्रिपरेशन। तो सवाल ये है कि आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि इस किताब को पूरा कवर करने में आपको कितने घंटे लगे, डेज नहीं, कितने घंटे लगे इसको अच्छे से कवर करने में, और इसको पढ़ने में आपको क्या-क्या चैलेंजेस आए, कुछ ना इश्यूज आए होंगे, और क्या आपको दिक्कत आई है, ऐसा कोई कंसेप्ट है, ऐसा कोई चैप्टर है, तो ज़रूर कमेंट करिएगा और फिर मज़ा आएगा काफ़ी आप लोगों के कमेंट्स पढ़ने में।